दोस्तों, यदि आपका bank account bank of Baroda में है और आप नए एटीएम कार्ड का पिन बनाना चाहते हैं या फिर आप एटीएम कार्ड के पिन को बदलना चाहते हैं या फिर आप एटीएम कार्ड का पिन भूल गए हैं, दोबारा से बनाना चाहते हैं, तो फिर आपको bank of baroda के एटीएम में जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप लोग घर बैठे मोबाइल नंबर के माध्यम से एटीएम कार्ड का पिन बना सकते हैं। चलिए आपको हम डिटेल में दिखाते हैं। दोस्तों, आपको जो स्क्रीन पर टोल फ्री नंबर दिया गया, आप इस नंबर को अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से, यानी कि जो मोबाइल नंबर आपके bank of baroda अकाउंट के साथ लिंक है, उस मोबाइल नंबर से डायल करना है। चलिए हम डायल कर लेते हैं। इसके बाद कॉल कर लेंगे।
bank of baroda phone banking सेवा में आपका स्वागत है। आठ एक चार नौ
पर समाप्त होने वाले आपके बचत खाते में इफेक्टिव अवेलेबल बैलेंस है।
एक लाख सैंतीस हजार छह सौ चार रुपए तिरासी पैसे।
डिजिटल चैनलों को ब्लॉक करने या किसी भी संदिग्ध लेनदेन की रिपोर्ट करने के लिए
एक दबाएं,
आईवीआर सेवाओं को जारी रखने के लिए
दो दबाएं।
आप यहाँ पर दो दबाएंगे।
पिछले पांच लेन देन के लिए एक दबाएं,
किसी विशेष दिनांक के लेनदेन के लिए किसी अन्य खाते की शेष राशि और अंतिम पांच लेनदेन जानने के लिए
दो दबाएं, दबाएं।
वॉइस असिस्टेंट मैत्री से बात करने के लिए।
सात दबाएं,
आईवीआर सेवाओं को जारी रखने के लिए
आठ दबाएं।
आप यहाँ पर आठ दबाएंगे।
डिजिटल चैनल को अवरुद्ध करने या अनधिकृत लेन देन की रिपोर्ट करने के लिए एक दबाएं। बैंकिंग सेवाओं और अन्य जानकारी के लिए दो दबाएं। उत्पाद जानकारी के लिए तीन दबाएं। एनआरआई खाते की जानकारी के लिए चार दबाएं।
महत्वपूर्ण घोषणाएं और फॉर्म डाउनलोड।
पाँच दबाएं।
डब्ल्यूएमएस हेल्प डेस्क के लिए।
छह दबाएं।
आप यहाँ पर दो दबाएंगे।
कृपया अपने खाते के अंतिम चार अंक दर्ज करें।
अब यहाँ पर आप अपना अकाउंट नंबर का लास्ट का चार अक्षर टाइप करेंगे।
टी पिन का उपयोग करके अपने खाते को मान्य करने के लिए एक दबाएं। एटीएम पिन का उपयोग करके अपने खाते को मान्य करने के लिए दो दबाएं। पिन जनरेशन के लिए तीन दबाएं। डेबिट कार्ड की स्थिति के लिए चार दबाएं। मुख्य मेनू के लिए आठ दबाएं।
आप यहाँ पर तीन दबाएंगे।
कृपया एक्टिव डेबिट कार्ड के अंतिम चार अंक दर्ज करें।
अब यहाँ पर आप अपना एटीएम कार्ड का लास्ट का चार अक्षर टाइप करेंगे।
कृपया एम एम वाई वाई के प्रारूप में समाप्ति तिथि दर्ज करें।
अब यहाँ पर आप अपना एटीएम कार्ड का एक्सपायरी मंथ और ईयर टाइप करेंगे।
कृपया आपके पंजीकृत मोबाइल नंबर पर भेजा गया ओटीपी दर्ज करें।
अब यहाँ पर देखिए आपके मोबाइल पर ओटीपी आया होगा, आप यहाँ पर ओटीपी को टाइप करेंगे।
कृपया नया पिन दर्ज करें।
अब जो भी आप एटीएम कार्ड का पिन रखना चाहते हैं, आप यहाँ पर चार अक्षर का एटीएम पिन बना लेंगे।
कृपया नया पिन पुनः दर्ज करें।
जो भी आपने एटीएम कार्ड का पिन बनाया है, फिर से आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है।
आपका पिन सफलतापूर्वक उत्पन्न हो गया है। आपको शीघ्र ही पुष्टिकरण संदेश प्राप्त होगा।
चलिए इसके बाद आप कॉल को कट कर लेंगे। एटीएम कार्ड का पिन बनाने के बाद अब आपके मोबाइल नंबर पर bank of baroda की तरफ से इस तरह का मैसेज सेंड किया जाता है और इस मैसेज में यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है thank you for your generating debit card pin. तो यहाँ पर हमारा डेबिट कार्ड का पिन यानी कि एटीएम कार्ड का पिन बन चुका है। दोस्तों यदि आप पहली बार एटीएम कार्ड का पिन बना रहे हैं तो एटीएम कार्ड का पिन बनाने के बाद अब आपको यहाँ पर एटीएम कार्ड के ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को इनेबल करना होगा। यदि आप एटीएम कार्ड के ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को इनेबल नहीं करते हैं तो फिर आप लोग एटीएम कार्ड के माध्यम से ऑनलाइन पेमेंट नहीं कर सकते हैं। तो आप लोग किस तरह से एटीएम कार्ड के ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को इनेबल करेंगे, चलिए हम देख लेते हैं। दोस्तों एटीएम कार्ड का पिन बनाने के बाद आप लोग bank of baroda के mobile banking app BOB world में लॉगिन कर लेंगे। यदि आपने मोबाइल बैंकिंग ऐप का रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप लोग किस तरह से मोबाइल बैंकिंग ऐप को चालू करेंगे, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप लोग क्लिक करके वह वीडियो जरूर देख लीजिए। चलिए हम यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर नीचे में देखिए लिखा है कार्ड्स, आप कार्ड्स पर क्लिक करेंगे। इसके बाद व्यू कार्ड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपका एटीएम कार्ड शो करेगा। आप यहाँ पर tap to view card detail पर क्लिक करके आप कार्ड का डिटेल देख सकते हैं। चलिए इसके बाद यहाँ पर है योर करंट एक्टिव चैनल, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है, तो आप इनमें से किसी पर भी क्लिक कर लीजिए। यहाँ पर चलिए हम एटीएम पर क्लिक कर लेते हैं। अब जो भी आपके एटीएम कार्ड का ट्रांजैक्शन इनेबल है या फिर डिसेबल है, यहाँ पर वह शो करेगा। जैसे कि यहाँ पर है कॉन्टैक्टलेस, या देखिए ऑफ किया हुआ है, इसको आपको यहाँ से ऑन कर लेना है। यह ऑन हो चुका है। यहाँ पर कॉन्टैक्टलेस मतलब आप लोग एटीएम कार्ड को टैप करके पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपके मोबाइल में एनएफसी का सपोर्ट है तो आप लोग बिना एटीएम कार्ड के पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर डोमेस्टिक, तो यहाँ पर डोमेस्टिक में तीन सेक्शन दिया गया है। सबसे पहला यहाँ पर एटीएम, यह पहले से ऑन किया हुआ रहता है। इसके बाद यहाँ पर है पीओएस, पीओएस मतलब पॉइंट ऑफ सेल। आप लोग दुकान पर, इसके अलावा पेट्रोल पंप पर पीओएस मशीन देखे होंगे। यदि आप पीओएस मशीन के माध्यम से एटीएम कार्ड के द्वारा ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं तो आप इसको यहाँ से ऑन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है set online transaction e commerce, यह देखिए ऑफ किया हुआ है, तो आपको इसे यहाँ से ऑन करना होगा। उसके बाद ही आप लोग एटीएम कार्ड के माध्यम से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो हम इसको यहाँ से ऑन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर इंटरनेशनल, तो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन ऑफ किया हुआ रहता है। यदि आप इंडिया के बाहर एटीएम कार्ड के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं तो आप इसको यहाँ से ऑन कर सकते हैं। जैसे कि हम इसको यहाँ से ऑन करते हैं तो यह देखिए ऑनलाइन ट्रांजैक्शन यहाँ से इनेबल हो चुका है। इसी तरीका से आप यहाँ पर इनेबल कर सकते हैं। लेकिन हम आपको यहाँ पर सलाह देंगे कि आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन को यहाँ से ऑफ रखिए, क्योंकि इससे धोखाधड़ी होने का चांस रहता है। इसके बाद यहाँ पर सेट एटीएम लिमिट, यदि आप एटीएम कार्ड का लिमिट को सेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपनी मर्जी से एटीएम कार्ड की लिमिट को सेट कर सकते हैं। आप इस तरह से यहाँ से कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं, जितना भी आपको एटीएम कार्ड का लिमिट रखना है। इसके बाद यहाँ पर है set POS oblique e commerce limit. यदि आप अपना एटीएम कार्ड का पीओएस लिमिट, इसके अलावा ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की लिमिट को भी सेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से लिमिट को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि हम अपने एटीएम कार्ड की लिमिट को यहाँ पर कर लेते हैं, हम यहाँ पर कर लेते हैं पचास हज़ार। तो यहाँ पर देखिए हमने पचास हज़ार कर लिया है। तो हम अपने एटीएम कार्ड के माध्यम से पचास हज़ार रुपये ही ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। चलिए इसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब जो भी आपका ट्रांजैक्शन पिन है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। दोस्तों ट्रांजैक्शन पिन फिलअप करने के बाद अब यहाँ पर देखिए आ गया सेटिंग अपडेट। चलिए इसके बाद डन पर क्लिक कर लेंगे।
तो इस तरह से आप लोग एटीएम कार्ड का पिन बना सकते हैं। आपने यहाँ पर जो भी एटीएम पिन बनाया है, आप लोग इसी एटीएम पिन के माध्यम से एटीएम कार्ड के द्वारा कोई भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। मैंने आपको डिटेल में बता दिया। यदि आपके मन में कोई भी सवाल है तो comment करना मत भूलिए।